अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the Students Platform. Viewers, आज हम STA630 के लेसन नंबर 27 को डिस्कस करेंगे, probability and non probability sampling. सबसे पहले तो इन दोनों की डेफिनेशन देखते हैं कि प्रोबेबिलिटी क्या है। प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, इसमें हर एलिमेंट को सैंपल में सिलेक्शन के लिए इक्वल चांस दिया जाता है। इसमें इस चांस का हमें पता होता है कि वो कितना है। प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग में हर एलिमेंट को सैंपल में सिलेक्शन के लिए इक्वल चांस दिया जाता है और इस चांस का हमें पता होता है कि वो कितना है, यानी कि एक एलिमेंट को सैंपल में हम सेलेक्ट कर रहे हैं उसकी कितनी परसेंटेज उसके अंदर शामिल की गई है हमें पता होता है। और जो नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग है ये इसके ऑपोजिट होती है। इसमें हर एलिमेंट को सैंपल में सिलेक्शन के लिए इक्वल चांस नहीं दिया जाता, किसी को ज़्यादा दिया जाता है, किसी को कम। ये उस सूरत में की जाती है जब हमारे पास टाइम कम हो, रिसोर्सेज कम हो। Type of, of non probability sampling, इस लेसन में हम नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग की टाइप्स को देखेंगे। पहली है कन्वीनियंस सैम्पलिंग। इसको हम एक्सीडेंटल या ग्रैब सैम्पलिंग भी कहते हैं, यानी जो हमें मिल, मिल गया उसको इकट्ठा कर लिया और इसी से सैम्पलिंग हासिल कर ली। इसमें तमाम एलिमेंट्स को इक्वल चांस नहीं मिलता, कुछ की सिलेक्शन हो जाती है और कुछ रह जाते हैं, यानी उन एलिमेंट्स को ले लिया जाता है जो कि आसानी से और जल्दी मिल जाते हैं। मसलन आप एक कॉलेज के Student के मुतालिक डाटा इकट्ठा करना चाहते हैं तो आप कॉलेज गए, जो जो Student आपको मिले आपके सामने है, इनसे डाटा ले लिया और इसमें किसी किस्म की लिस्टिंग जो है वो नहीं की जाती। दूसरी हमारे पास आती है purposive sampling without element list. इसको भी हम जल्दी में कम वक्त में करते हैं, लेकिन इसमें एक ख़ास मकसद शामिल होता है। मसलन एक ख़ास किस्म के सब्जेक्ट्स को हम ढूंढ रहे हैं, इनके लिए हमारे पास ख़ास क्राइटेरिया होता है जिसके तहत हम सैम्पलिंग करते हैं। मसलन कॉलेज के उन Students का डाटा इकट्ठा करना है जो आई कॉम के Student हैं, यानी कि कॉलेज के Student के मतलब तो डाटा इकट्ठा करना है, लेकिन सब Students के मतलब नहीं। एक क्राइटेरिया हमने बना दिया कि कौन से Student I com के Students, डाटा को रैंडमली इकट्ठा करना है लेकिन सिर्फ आई कॉम के Students से, यानी इसमें एक ख़ास पर्पज़, एक ख़ास क्राइटेरिया शामिल हो गया। आगे हमारे पास है कोटा सैम्पलिंग। ये सैम्पलिंग इसलिए की जाती है कि अगर किसी पॉपुलेशन में एक ख़ास किस्म के तबके के लोगों को एक सैम्पलिंग में सिर्फ इसलिए सेलेक्ट ना किया जा सके कि वो तादाद में बहुत कम है, यानी कि सैम्पलिंग कि इसलिए की जाती है कि अगर किसी एक पॉपुलेशन, किसी भी पॉपुलेशन के एक ख़ास किस्म के तबके के लोग एक सैम्पलिंग में सिर्फ इसलिए सिलेक्ट ना हो सकें कि वो तादाद में बहुत कम हैं। इस इस मकसद के लिए पॉपुलेशन को मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ में तकसीम कर लिया जाता है। ये कैटेगरीज जेंडर के हिसाब से भी हो सकती हैं, एज के हिसाब से या रूरल या अर्बन के हिसाब से भी। मसलन एक कॉलेज में फ़ीमेल्स बहुत कम हैं, हम रैंडमली डाटा इकट्ठा करें तो हो सकता है इनमें फ़ीमेल्स ना आएँ, तो हम क्या करेंगे कि फ़ीमेल्स के लिए अलग से एक कोटा रख देंगे ताकि उनको लाजमी सैंपल के अंदर शामिल किया जा सके। आगे हमारे पास जो टाइप है वो है स्नो बॉल सैम्पलिंग। जिस तरह एक स्नो बॉल के छोटे बॉल को जैसे जैसे स्नो पर रोल करते जाते हैं तो इसके इर्द गिर्द मज़ीद बर्फ़ इकट्ठी होना शुरू हो जाती है और इसका साइज़ बड़ा होना शुरू हो जाता है। हमें अपनी रिसर्च में भी इस तरह के सैंपल सेलेक्ट करना पड़ते हैं। जब हम किसी मखसूस और रेयर सब्जेक्ट को तलाश कर रहे होते हैं, जब हमें ऐसा सब्जेक्ट मिल जाए तो वो हमें अपनी तरह के मज़ीद सब्जेक्ट की तरफ लेकर जाता है। इस तरह के सैंपल को हम रेफरिंग सैंपल भी कहते हैं, क्योंकि वो हमें बताता है कि फ़लाँ फ़लाँ लोग भी इसी की तरह के हो सकते हैं। इस तरह सैंपल में इजाफ़ा होता चला जाता है। आगे हमारे पास आगे sequential sampling. Similar to purposive sampling, purposive में हम एक मखसूस किस्म के सैंपल को सिलेक्ट करते हैं और इसके लिए एक क्राइटेरिया बना लेते हैं, जो इस क्राइटेरिया पर पूरा उतरता है इसे सिलेक्ट कर लिया जाता है। सिक्वेंशियल सैम्पलिंग में इससे थोड़ा सा मुख्तलिफ है। इसमें डाटा लेने के बाद ये नहीं देखा जाता कि वो क्राइटेरिया को मीट कर रहा है या नहीं। वो डाटा इकट्ठा करने के बाद हम इसे कंपाइल करते हैं और इसे एनालाइज करते हैं। आगे हमारे पास आ गई थ्योरेटिकल सैम्पलिंग। लास्ट टाइप है ये नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग की, mostly used in quantitative research. इसमें रिसर्चर खुद की जजमेंट की बेसिस पर केसेस को सिलेक्ट करता है, इनको ऑब्जर्व करता है और इन्फो हासिल करता है। वो खुद से इनके बारे में डिस्कशन जो सॉरी वो खुद से इनके बारे में फ़ैसले लेता है। मसलन वो एक वक्त में लोगों के बिहेवियर को नोट कर रहा है तो वो उसके ख्याल के मुताबिक वो सोचता है कि अगर टाइम बदल के इनके बिहेवियर को देखा जाए तो क्या ये सेम होगा या मुख्तलिफ होगा। यानी रिसर्चर की खुद की इंसाइट है कि वो सिचुएशन के मुताबिक अपने तरीके को बदल सकता है। व्यूअर्स, हमारा हो गया लेसन कंप्लीट। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेसन में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।